Hello friends, welcome back to my YouTube channel Chemical Hub. दोस्तों, आज की इस video में मैं आप लोगों को crusher के बारे में बताएंगे कि crusher होता क्या है। यह दोस्तों सेकेंड सेमेस्टर का एक सब्जेक्ट है M O S H, M O S H mechanical operation and solid handling इसका फुल फॉर्म होता है। उसी में दोस्तों एक चैप्टर है साइज रिडक्शन। तो दोस्तों उसी का एक पार्ट है crusher. Crusher एक पार्ट है, उसी के बारे में हम बताएंगे। तो दोस्तों crusher जो है दो प्रकार के होते हैं, एक jaw crusher और एक गायरेटरी crusher. तो दोस्तों आज हम आप लोगों को jaw crusher के बारे में बताएंगे कि jaw crusher होता क्या है, किस प्रकार working करता है और इसका यूज कहाँ किया जाता है, क्या करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, हम आप लोगों को सबसे पहले इसमें जितने भी इक्विपमेंट हैं उनके बारे में बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या इक्विपमेंट हैं, क्या-क्या काम है उन सब का। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि jaw crusher, jaw crusher होता क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग जानेंगे कि crusher क्या होता है। तो किसी भी बड़े पार्टिकल को छोटे-छोटे पार्टिकल में रिड्यूस करना ही jaw crusher कहलाता है। किसी बड़े पार्टिकल को छोटे-छोटे पार्टिकल्स में रिड्यूस करना ही crusher कहलाता है। जैसे दोस्तों मान लीजिए ये कोई आपका बड़ा पार्टिकल है, इसे दोस्तों हमको छोटे-छोटे, देखिए छोटे-छोटे पार्टिकल में रिड्यूस कर दिए तो यह क्रिया दोस्तों crusher कहलाती है। तो crusher का मेन काम यही होता है। अब दोस्तों crusher दो प्रकार के होते हैं, एक होता है jaw crusher, एक होता है jaw crusher और एक होता है दोस्तों गायरेटरी crusher. तो दोस्तों आज हम आप लोगों को jaw crusher के बारे में बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, जा, जा मीन्स होता है दांत, जा मीन्स दांत। तो दोस्तों जा से ही, जा मीन्स जबड़ा होता है, उसी से पता चल जा रहा है कि इसमें दांत होंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक जा है और यहाँ पर एक जा है। यह दोस्तों जो जा होता है यह स्थिर रहता है और ये दूसरा जो जा है यह मूव करता है। यह दोस्तों इधर उधर ऐसे ऐसे मूव करता है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए एक लगा हुआ है शाफ्ट, इसे बोलते हैं इसेंट्रिक रोटेशन। यह शाफ्ट लगा होता है, इसी से वह रोटेट करता है। ये देखिए दोस्तों, और इसको बोलते हैं फ्लाई व्हील, यह फ्लाई व्हील है।
और ये जो है, ये तो बता दें आपको कि ये मूवी मूवेबल जाव है जो मूव करता रहता है, इस तरह से, मतलब ऐसे ऐसे मूव करता रहता है। और इधर है दोस्तों एडजस्टिंग वे, वे, वेज, एडजस्टिंग वेज, इसका क्या काम होता है दोस्तों, ये एडजस्ट करता है, ये जो है फ्लाई व्हील को एडजस्ट करता है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए लगा हुआ है एक स्प्रिंग लगा हुआ है। इसका दोस्तों क्या काम होता है स्प्रिंग का, यदि दोस्तों मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है कि जो बड़े-बड़े पार्टिकल्स होते हैं यहाँ पर रिड्यूस होने के बाद यहाँ पर फंस जाते हैं, रिड्यूस होने के बाद यहाँ पर फंस जाते हैं। तो जब फंस जाते हैं तो हमारे जो इक्विपमेंट होता है, मतलब जो मूविंग जा होती है, चलने वाली जा जो होती है, वो नष्ट होने का डर होता है। तो डिस्ट्रॉय होने से बचाने के लिए इसको हम स्प्रिंग को ढीला करके इस पूरे इक्विपमेंट को इधर की तरफ खींच लेते हैं। जब स्प्रिंग ढीला करते हैं तो पूरा इक्विपमेंट इधर आ जाता है और ये हमारा जो पार्टिकल्स होता है वह नीचे गिर जाता है। तो दोस्तों यहाँ से हम फीड डालते हैं और यहाँ से हमारा डिस्चार्ज प्राप्त होता है। और यहाँ से इसकी रोटेशन देखिए दोस्तों इधर की ओर होता है। दोस्तों इन दोनों इन दोनों मतलब jaw crusher मतलब जो स्थिर जा है और जो मूविंग जा है, इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है, इन दोनों के बीच का एंगल वह दोस्तों 20 से 30 डिग्री, 20 से 30 अंश होता है इन दोनों के बीच का एंगल। और दोस्तों यह जो क्रशर है एक मिनट में, एक मिनट में ढाई सौ से चार सौ बार, ढाई सौ से चार सौ बार एक मिनट में वह इधर उधर होता है। इसकी स्पीड एक मिनट में ढाई सौ से चार सौ बार इधर जाएगा, इधर जाएगा। यह दोस्तों इसकी स्पीड हो गई। दोस्तों jaw crusher का यूज अधिकतम एक दशमलव पाँच मीटर से 2.4 मीटर तक पार्टिकल्स को ब्रेक करने के लिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों यह रहा आपका पूरा इक्विपमेंट। अब दोस्तों अब इसका दिखाएंगे कि इस किस प्रकार वर्क करता है और इसका principle क्या है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ कि jaw crusher जो होता है किस प्रकार वर्क करता है। तो दोस्तों यह आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि यह किस प्रकार वर्क कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ से दोस्तों जो है देखिए ऊपर से फीड जा रहा है और इसमें आ रहा है। ये दोस्तों जो है फ्लाई व्हील जो है घूम रही है, ये शाफ्ट जो है फ्लाई व्हील को घुमा रहा है। तो दोस्तों इसमें बड़ा बड़ा पार्टिकल्स को डाला जा रहा है। ये वाला jaw crusher देखिए, ये वाला जो जा है ये स्थिर है और ये वाला मूवेबल है। यह दोस्तों देखिए आगे पीछे हो रहा है। तो दोस्तों ऊपर से बड़े पार्टिकल्स आते हैं और इसमें नीचे यहाँ बीच में जो होता है देखिए यहाँ पर ब्रेक हो रहा है। तो दोस्तों ये ब्रेक किस कारण से हो रहा है? जब ये जो जा है इधर की साइड आता है, इधर की साइड जा रहा है, तो एक कंप्रेसिव फोर्स लगता है, जिसके कारण जो हमारा बड़ा वाला पार्टिकल्स होता है वह ब्रेक हो जाता है। तो दोस्तों इसका principle क्या है, यह jaw crusher जो है किस सिद्धांत पर वर्क करता है? यह दोस्तों कंप्रेशन, कंप्रेसर के सिद्धांत पर, कंप्रेशन के सिद्धांत पर वर्क करता है। तो दोस्तों इसकी principle हमको पता चल गई कि इसकी सिद्धांत पर वर्क करता है। और देखिए दोस्तों ये स्प्रिंग जो होता है, स्प्रिंग जो है इसको खींच रहा है, स्प्रिंग इसको खींच रहा है तो जो पार्टिकल्स हैं छोटे-छोटे वो नीचे की तरफ आ जा रहे हैं और ये फ्लाईव्हील दोस्तों देखिए घूम रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार हमारा jaw crusher जो होता है वर्क करता है। देखिए जिस भी सॉलिड का या पार्टिकल्स का ब्रेक करना होता है ऊपर से हम डालते हैं और फ्लाई व्हील मतलब jaw crusher को एक मोटर लगा होता है उसको ऑन करते हैं तो हमारा जो शाफ्ट होता है वो घूमने लगता है, जो शाफ्ट होता है वो घूमने लगता है, जिससे हमारा ये मूवेबल जा जो होता है वो अपना इधर उधर आना जाना शुरू कर देता है। इसमें बड़े पार्टिकल्स को डालते हैं और ये इधर उधर होकर ये छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक हो जाता है और यहाँ से हमारा दोस्तों प्रोडक्ट निकल जाता है। तो दोस्तों यदि जो है आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Like करें और शेयर करें।